Hello Guys , Assalamu alaikum , This is Aisha Nathim and Welcome back to my channel आप तक मुझे बताएं के ये वाले जो बीच होते हैं। ये वी किसको पसंद हैं? और ये होते हैं वो घर्बूदे के और गर्मा के जो बीच होते हैं ये हैं तो मैंने पहले भी करके रखे थे उसमें थेली में अब देखे इतने से ही बचे तो मैंने थोड़े से कर लिए हैं वह बहुत मज़े के लगते हैं तो आप लोग पता हैं अगर आपको इपसंद है तो कॉमेंट करके बताएं और आज खाने में बन रही है यह डाल इफटारी में हम लोग शायद खाना ही खाएंगे क्योंकि मैं पूर्णाजन हो गया, फ्तारी बनाय जा रही है, वह होता यह थोड़ी सी खाई जातीैं but ब it was saying what you are, अलीशा COGS मैं खाती हूँ ना यह भाला अजक गाता है ना ही जो हैना हजबन खाते है तो लों को थोड़ी थोड़ी सी हजबन तो फिर भी थोड़ी बहुत चक लेते हैं लेकिन बच्चे बिल्कुल भी नहीं इफ्तारी खाते हैं तो अब डिसाइट किया है कि बड़े आखिर के रोजे बच्छे हैं लेकिन उसमें खाना ही बनाऊंगे और अगले रमजार देहीं जो है न यही करूंगी कि खाना ही बनाओ क्योंकि यह लोकस्तारी में कुछ भी नहीं खाते हैं अगर कुछ खाना होगा तो अपने लिए बना लोगा और साथ में यह वाली जो मिर्चे होती है आगर आप इसको किसी भी चीज में डालेंगे सालन में या दाल में यह इतनी अच्छी होती है इतना अच्छा इनका फेवर होता है कि आपके खाने का मज़ा जो है ना और जादा बढ़ जादा तो आप लोग अगर कोई यूज नहीं करता तो वह जरूर ट्राय कीजिएगा और बहुत टेस्टी लगती है और इसका आपना भी यह खिड्की जो है ना बहुत जादा गंदी हुरही थी इसकी किनारिया होती ना यहां पर बलेक बलेक सीकाई सी आजाती है यहां पर यह आप देख सकते हैं यह ने बहुत कोशिश की पिर भी नहीं निकली लेकिए साइटों में जो लगी थी मैंने अभी ब्रश से ही कर आप जब वह ब्रॉश और गंदा मैंने रख दिया तो फिर रोना धोना शरू कर दिया कि मुझे क्यों नहीं दिया तो फिर से इस लड़के के लिए मैं साफ भ्रेश निकालना ही था तो अमने जब ब्रॉश निकाला तो यह ऐसे करने वाड़े गया आपने मुह पह देख लो कि यह क्लर और मैं लेके आई थी गार्णियर का मैंने कुछ फॉर फाइफ मंथ पहले लेके आई थी और मैंने इसको जो ना लगाया था तो यह वाला कलर मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं अक्सर जो है ना यह वाला कलर लगाती हूं और अभी वी ऐसा हो रहे के थोड़े हो जाए तो यह है और इस दफा मैंने सोचा है कि छोटी छोटी जो काम होते हैं के कपड़े स्टी करना बच्चों की पजामों में लास्टिक डालना और यह सब जो है ना मैं पहले से ही करके रख लूँगी क्यूंकि जो है ना एंटेम में हमेशा करती हूं बड़ी जो है न अब मैं जो है ना यह कलर जो है लगाऊंगी तो मैं आपको इसका बिफोर और आफ्टर दिखाऊं भी जाप लग लग सकते हैं के साइटों में कैसी दूर सी हुए भी है दिख सकते हैं और अगर मैं कहते हैं के अगर घर में ही एक कैसी घंदी होती है तो अगर ये हमें 2-3 महीने का भी टायम मेरा आता है कि 2-3 महीने के बात गंदी हो रही है तो पुराई नहीं है कुछ इसको ठोड़ा सा जो है न ये ब्रश के साथ करने में यूदिक मैंने इससे पहले वाइप से भी किया हुआ है तो वाइप इतने जादा कॉर्णर में जाता नह हुआ हुआ है तब मैं हाँ पर आ गई हूँ दूसरे रूम में जहां पर ये दो चैस रखी हुआ है और ये जर्ज जब से रखी है रखी है न तो इस पर जब भी हम रूम में आते हैं हमाई आप में कुछ भी होता है वो इसी चैर पर आके जो है ना पड़ जाता है लेकिन फिर दुबारा दूसरे दिन वैसे ही हो जाता है तो जो चीज अगर आपके घर में सोफा है चैर है मेरे घर का मैं बताओं जो यूज में नहीं आ रहे हैं तो यही होगा कि उस पर चीज़ें पड़ती जाएंगी और फिर वो साफ हो जाती है सानी कि नहीं होती साफ हो मैंने के कलर करने की तइख यह तो मैंने के यहां ना लास्ट राजआ की ती वैसे तो मैंने निकाला उसको मिक्स किया और और अपने मेरे रखा। मैंने जुष करती तो जो मैंने किया हुआ। तो चोड दिया। मैंने 10-50 हुए और जो कणियो किया खूरो कढ़ता ह्यू expressing के अंदर आ गया तो यह आप देख सकते कि परपल कर जब पूरा हो गया ना तब जाके मैंने अपने अप्लाय किया हैड में और फिर जो कलर आया पड़ाई खुश्रत कलर आया तो अब यहां पर मैं आ गई हूं पॉलर में मुझे आईब्रोस बनवाने थे तो अभी तीन चार लोग थे तो थोड़ा टाइम लगना था तो अब यहां पर मैं वेट कर रही हूं